जॉब क्या है? सारा दिन बैठना है और ऊपर से कोई फ़िज़िकल वर्क नहीं है और खाना खाना खाना, जिससे क्या हो रहा है? फैट तो गेन हो रहा है, मसल जो कि लीन मसल चाहिए आपको, वो सुकड़ गया। ये ऐसे नहीं कि आप जिम में गए, एक्सरसाइज किए और ठीक हो जाएँगे। इनके मसल उल्टी जगह पे हैं। तो अगर आप चाहें ये मसल बना सकते हैं और ये दर्द एक्चुअल में छू मंतर कर सकते हैं।
नमस्कार D5 channel Hindi देख रहे सभी दर्शकों का मैं विभोर स्वागत करता हूं। आज हमारे साथ मौजूद हैं हेल्थ कोच रविंदर सेन जी। रविंदर सेन जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है D5 channel Hindi में।
थैंक यू विभोर जी, नमस्कार।
आज हम बात करेंगे कमर दर्द और घुटनों में दर्द की। मैं पहले यही जानना चाहूँगा कि कमर दर्द और घुटनों का दर्द होता क्यों है और किन वजहों से होता है हमें।
विभोर जी देखिए, दो तरीके से कमर दर्द और घुटनों में दर्द हो सकता है। पहला है एज की वजह से, दूसरा है कोई मस्कुलर प्रॉब्लम की वजह से। मगर इन दोनों के पीछे रूट कॉज एक ही निकलता है। अब ओल्ड एज में होता क्या है, अगर आप जानते हैं मसल को एज का कोई लेना देना नहीं है। मसल अगर आप यूज करते हैं बनता है, जब आप यूज नहीं करते वो सुकड़ जाता है, एट्रोफी कर जाता है। अब ओल्ड एज में जिन लोगों के घुटने दुखते हैं वो क्यों है? क्योंकि बॉडी हिलानी डुलानी कम कर दी, मसल श्रिंक हो गया, एट्रोफी कर गया। उससे क्या हुआ, जब मसल ही नहीं रहा तो घुटना जो जॉइंट है, जॉइंट खुद ब खुद नहीं उठते, उनको तो मसल उठाता है और बिठाता है। सेम ही चीज है, आजकल 30 30 35 35 40 40 साल के लोग घुटनों के दर्द या कमर दर्द से परेशान हैं। उनमें भी यही प्रॉब्लम है, मसल एट्रोफी कर गया, मतलब मसल सुकड़ गया। क्यों? जॉब क्या है, सारा दिन बैठना है और ऊपर से कोई फ़िज़िकल वर्क नहीं है और खाना खाना खाना, जिससे क्या हो रहा है, फैट तो गेन हो रहा है, मसल जो कि लीन मसल चाहिए आपको, वो सुकड़ गया। अब प्रॉब्लम ये है, इसके मसल हैं कहाँ जो इन चीजों को सपोर्ट करते हैं, ये समझना बहुत जरूरी है। ये ऐसे नहीं कि आप जिम में गए, एक्सरसाइज किए और ठीक हो जाएँगे। इनके मसल उल्टी जगह पे हैं। तो अगर आप चाहें ये मसल बना सकते हैं और ये दर्द एक्चुअल में छू मंतर कर सकते हैं, मगर आपको ये नॉलेज होनी चाहिए कि कौन से मसल के साथ क्या लेना देना है। एक स्पेशल केस है, जिन लोगों को बहुत स्ट्रेस रहा होता है लाइफ में, हैवी स्ट्रेस केस, उनके भी कई बार घुटने दुखने लग जाते हैं, मगर वो मसल नहीं है, वो कोई और प्रॉब्लम है, उसको एड्रीनल फटीग या एड्रीनल प्रॉब्लम बोलते हैं। उस केस में डिफरेंट सोल्यूशन है। तो तीसरा कारण जो कि आजकल पॉपुलर हो रहा है, ओवरवेट घुटनों में दर्द कर देता है। ओवरवेट क्या है, देखिए सिंपल सा लॉजिक है, अगर आपका वेट 80 किलो होना चाहिए था और आपका वेट 81 है, आपके घुटने को वो चार गुना ज्यादा लगता है। तो 81 जो वन एक्स्ट्रा है वो घुटने को चार किलो ज्यादा लगता है। अगर आपका सिर्फ चार किलो वजन ज्यादा है ना, आपके घुटने को 16 किलो प्रेशर पड़ता है। ये उल्टी सी साइंस है, मगर घुटना सारी ग्रेविटी का भार जो आपकी बॉडी का है घुटने पे और कमर पे आता है। तो तीन लॉजिक समझ लीजिए, ओवरवेट, स्ट्रेस या सबसे बड़ा कारण जो है एट्रोफी हुआ हुआ मसल, जो कि मसल चाहिए थे है नहीं।
कहा जाता है खड़े होकर पानी पीने से भी घुटनों में दर्द हो जाता है, क्या ये बात सही है?
नहीं विभोर जी, ये कोई बात सही सच्ची बात नहीं है। पानी स्टमक में जाता है, स्टमक में वॉल्व लगा है, वो कौन सा सीधा जाके नीचे घुटनों पे लगा, ऐसा कुछ नहीं है। हाँ, जिसको मैं बोलता हूँ फोका पानी, दैट मीन्स खोखला पानी। जो आरओ का पानी है वो खोखला पानी है। उसमें अगर आपने पानी अच्छा पिए, कैसे, उसमें थोड़ा सा नमक, सेंधा नमक, नींबू का रस डाल के, तो आपको पानी हेल्प करेगा। मगर खड़े होके पानी पीने से घुटनों में कोई स्पेशल लॉजिक नहीं है।
कमर का दर्द अक्सर कहा जाता है कि लेडीज में होता है, तो ऐसा क्यों होता है?
जी विभोर जी, सिंपल सी बात देखिए, जब भी कोई लेडी प्रेग्नेंट होती है उसकी कमर में दर्द होता है। रीजन समझिए, अगर आपका पेट, जैसे कि आजकल ज्यादातर लोगों का पेट निकल आया है, हमारी पीठ में ना कर्व है, कर्वेचर, वो कर्व एक लेवल तक ही है, ज्यादा हो जाए, अगर आगे को ज्यादा पेट निकल जाएगा तो क्या होगा, आपकी कमर पे दर्द हो जाएगा। अगर आप देखें हमारी बैकबोन थोड़ी सी अंदर को है, नीचे जाके जहां पे एल फाइव एल सिक्स है ना, तो वो ज्यादा आगे खिंच जाए तो भी कमर अच्छा फील नहीं करेगी। वो कैसे है, अगर आपका पेट बढ़ गया या फिर आपके बैठने का तरीका ऐसे आप उस कर्व को मार रहे हैं, वो कर्व होना चाहिए सही एंगल पे, ज्यादा हो जाए या कम हो जाए, दोनों से डिस्क की प्रॉब्लम आती है। तो लेडीज में आजकल लेडीज वेट ज्यादा उठा लेती हैं, अपनी बॉडी वेट हैवी कर लेती हैं और उनकी बैठने के और एक्सरसाइज करने के तरीके बहुत गलत हैं या है ही नहीं। इससे लेडीज को कमर की दिक्कत हो जाती है।
कई बार ऐसे होता है कि हम जैसे आमतौर जो यूथ है वो जिम जा रहा है, तो जिम जाने से भी कमर में दर्द होना शुरू हो जाता है, तो क्या जिम जाकर मतलब, अ, कोई गलत एक्सरसाइज करने से होता है ये?
जी हाँ, देखिए क्या करते हैं, कई बार आप देखिएगा हम जब वेट उठाते हैं, मेन भार हमारी बॉडी में जब हम कोई हैवी चीज उठाते हैं कमर लेती है। अगर आपके इंस्ट्रक्टर को नॉलेज नहीं है, एक स्पेशल बेल्ट आती है जो आपके कमर के मसल को पकड़ती है। जब भी आपने नीचे से कोई हैवी चीज उठानी है, आप देखिएगा जब कमर में दर्द होता है भारी चीज उठानी मुश्किल हो जाती है। हमें लगता है हमने बाजू से चीज उठाई, नहीं, 90% वेट हम कमर से उठाते हैं। तो अगर आप गलत तरीके से जिम कर रहे हैं और बिना वार्म अप के जिम कर रहे हैं या फिर टू फ्रीक्वेंटली जिमिंग कर रहे हैं, ये भी एक बहुत जरूरी चीज है। अगर आपने एक दिन जिम किया, अगले दिन बॉडी को रेस्ट चाहिए, ग्रोइंग पेन्स हैं जो कि वापस आती हैं, वो एक कई बार 24 घंटे, कई बार 48 घंटे लगते हैं वो पेन जाने में। तो ये सही टेक्निक, सही तरीका और सही टाइमिंग बहुत जरूरी है।
कमर दर्द और घुटने के दर्द को क्या घर पर रहकर भी ठीक किया जा सकता है?
विभोर जी, मुझे ऐसा पता है, मैंने अपने आप एक्सपेरिमेंट किया है। एक लेडी ने हमारी एडवाइस मानी और उसने अपने घर के सोफे के अगर इर्द गिर्द सिर्फ, क्योंकि बारिश हो रही थी उस वक्त इंडिया में, सिर्फ सोफे के इर्द गिर्द एक स्पेशल तरीके से मैंने सैर करनी बताई थी, उसने अपनी कमर दर्द छू मंतर कर ली। जैसे मैंने बोला है, आप देखिए, जब हम चलते हैं ना, आप नोटिस कीजिएगा, ज्यादातर हम कैसे चल रहे हैं आगे को, हम मसल यूज करते हैं पीछे वाले। उल्टी चीज है, कमर को पकड़ने वाले, घुटने को पकड़ने वाले मसल हमारे फ्रंट में है, स्पेशली यहाँ पेट के राइट एंड लेफ्ट से लेके जांघों में। तो आप हैरान हो जाएँगे, तीन से सात मिनट डेली आपने ये एक्सरसाइज करनी है, कोई इक्विपमेंट नहीं चाहिए, समतल रोड चाहिए बस, और आप कमर दर्द और घुटनों के दर्द को छू मंतर बोल देंगे, स्पेशली हिप जॉइंट वाले मसल्स को। हमने बैक चलना है विभोर जी, हमने बैक चलना है सिर्फ तीन से सात मिनट, बस ध्यान ये रखना है स्पेस जहाँ पे हम करें वो उबड़ खाबड़ ना हो ताकि गिर ना जाए, चोट ना लग जाए। हम जब बैक चलते हैं, हमारे फ्रंट के मसल्स जो कि हम कभी यूज नहीं करते, पहली बार स्टिमुलेट होंगे, एक तरह से वो एक्टिव होंगे। तो जो मसल एट्रोफी में चले गए थे, सुकड़ गए थे, दोबारा बनने शुरू हो जाएँगे। पहले या दूसरे दिन के बाद आपको ना यहाँ पे पेट के लेफ्ट एंड राइट और जांघों के फ्रंट में दर्द महसूस होगा, जिसको ग्रोइंग पेन्स बोलते हैं। मसल ग्रो कर रहा है। With in three to four days कमर दर्द, जिसको हम हिप जॉइंट वाला एरिया कहेंगे, लोअर बैक का दर्द या फिर घुटनों का दर्द, आप खुद देखेंगे मार्क, जिसको हम बोलेंगे अस्सी नब्बे परसेंट फर्क पड़ जाता है सिर्फ बैक वॉक करने से। बैक वॉक करने के दूसरा फायदा, जिसको हम बोलते हैं ना कुब पड़ गया, जो बैक स्लाउच हो जाती है लोगों की यहाँ वाली, ये मसल ठीक होते हैं, आपकी हाइट अच्छी होती है और आपको जो सिटिंग पोस्चर है, आपकी खड़े होके सॉरी पोस्चर है जो आपका, वो अलाइन सीधा हो जाता है। प्रॉब्लम क्या है, नाइन्टी परसेंट लोग बैठे हैं, अगर सैर करते हुए सिर्फ फ्रंट के मसल्स को, जो कि फ्रंट बॉडी के उल्टे मसल्स जो काम करते हैं उन पे काम कर रहे हैं। हमने बैलेंस करना है, हमने फ्रंट के मसल्स पे काम करना है। ये कैसे करते हैं? उल्टा चल के। कोई भी अच्छा कोच, जिम वाला, स्पोर्ट्स कोच या स्विमिंग कोच, आपको हमेशा बैक स्ट्रोक, बैक रनिंग या बैक एक्सरसाइज जरूर सिखाता है, उल्टा चलने वाली। क्यों? हमने दोनों तरह के मसल्स को काम करना है। आप देखिएगा, नोट करके आप चल के देखिएगा, आप नोटिस कीजिएगा आप कौन से मसल्स की एक्सरसाइज कर रहे हैं। जब आप फ्रंट चलते हैं, आप उल्टी पीछे मसल्स काम कर रहे हैं, मगर बैक को पकड़ने वाले मसल फ्रंट पे हैं, तो सेम घुटनों को पकड़ने वाले मसल फ्रंट पे हैं। जब आप बैक वॉक करते हैं, आप वो मसल स्टिमुलेट कर रहे हैं, उनको एक्टिव कर रहे हैं, और वो एट्रोफी से बाहर आके दोबारा सॉलिड होते हैं और आपके दर्द चले जाते हैं।
कई बार कहा जाता है कि घुटनों में ग्रीस खत्म होने के बाद हमारे घुटने दर्द होते हैं या घुटनों में दर्द होता है, क्या ये सही है?
जी देखिए, घुटनों में ग्रीस जिसको बोला जाता है, कार्टिलेज नाम की एक सॉफ्ट बोन है। हमारे कान में भी वो बोन है, कार्टिलेज बोला जाता है, और हमारे घुटनों में भी है, क्योंकि हड्डी पे हड्डी ना टच हो तो उसमें कुदरत ने एक सॉफ्ट बोन रखी है जो कि बहुत ही लचकीली और ग्रीसी होती है। वो ग्रीस नहीं होती, वो थिंदियाई जैसे है तो बोन। अब दिक्कत क्या है, अगर आपकी बॉडी में कोलेजन कम हो गया है या आपकी बॉडी में एक्स्ट्रा स्ट्रेस है या कोई ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है, तब आपको ये घुट घुटनों में ग्रीस खत्म हो जाती है। एक कारण स्ट्रेस का होता है ओवरवेट, वो एक एक प्रेशर तक ही ले सकती है, जब उससे ज्यादा प्रेशर पड़ता है वो जैसे बोलते घिस जाती है। अब इसके लिए जो नॉनवेज लोग हैं उनको तो बहुत अच्छा सोल्यूशन मिल जाता है, खरौड़े या जिसको बोन ब्रॉथ बोला जाता है, वो बॉडी में क्या करते हैं, कोलेजन वापस ला देते हैं। वेजिटेरियन लोगों को कोलेजन मिलता नहीं है क्योंकि कोलेजन है ही नॉन वेज चीज, तो उनके लिए सोल्यूशन क्या है, विटामिन सी हैवी लेना पड़ता है। विटामिन सी कहाँ से आता है, नींबू या आंवला से, वो मदद करता है। दूसरी चीज, वेजिटेरियन लोगों को पहले ही वेट कभी भी बढ़ाना नहीं चाहिए क्योंकि उनके पास इस चीज का सोल्यूशन नहीं है। तीसरी चीज, अगर वेट ज्यादा है सबसे पहले वेट कम कीजिए, शायद घुटनों में जो ग्रीस जिसको बोलते हैं है, मगर ओवर वेट की वजह से दिक्कत नहीं है। और अगर स्ट्रेस है बॉडी में तो स्ट्रेस तनाव कम कीजिए, तनाव से भी कई बार घुटनों में दर्द होना शुरू हो जाता है। तो कई बार बिना, मैं बोलूंगा रूट कॉज समझे, गलत डायग्नोस भी किया जाता है। तो पहले आप स्ट्रेस और वेट कम कीजिए, अगर फिर भी दर्द है फिर हम घुटनों के वहां तक पहुंचेंगे कि क्या सच में ग्रीस खत्म हो गई। मगर मेरे पास केसेस हैं जिनको सिर्फ वेट और हेल्थ कोच किया हमने, जिसमें उनका हमने स्ट्रेस डाउन किया और उनके घुटनों जो डॉक्टर बोला था कि घुटने डलवा लीजिए, डलवाने की जरूरत ही नहीं पड़ी।
कहा जाता है कि जैसे हम घुटने चेंज करवा लेते हैं, डलवा लेते हैं, तो घुटने कई बार खराब हो जाते हैं, लोग उठ नहीं पाते, तो क्या ये बात सच है?
विभोर जी, अगर आप एक चीज समझे, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर वो क्या होता है, बॉडी में एक ऐसी चीज है जिसको बॉडी अटैक करने लग गई। अब देखिए, अगर आप समझें, एक नकली चीज आपके डाली गई, चाहे वो बहुत अच्छी क्वालिटी की डाली गई, वो शरीर का नेचुरल हिस्सा नहीं है, तो आपका इम्यून सिस्टम उस चीज को मारना चाहेगा। अगर आपको घुटने सेट नहीं आए, मेरे बहुत करीबी रिश्तेदार के साथ ये हुआ, उनको आरए हो गया मगर टेस्ट में नहीं आ रहा, तो जो घुटने डाले गए वो बॉडी ने एक्सेप्ट नहीं किए, सारे जोड़ लॉक हो गए, ऐसे भी नहीं हिल सकते वो बेचारे। क्यों? क्योंकि एवरीथिंग बिकेम ऑटो इम्यून, तो उसने सारी बॉडी के जॉइंट्स को अटैक कर दिया। तो मैं नहीं चाहूंगा कोई भी व्यक्ति उस स्टेज तक पहुंचे जहां उसको नकली आर्टिफिशियल चीज डलवानी पड़े बॉडी में, क्योंकि उसके कई बार बहुत बुरे प्रभाव हो जाते हैं। कई लोग बैठ नहीं पाते चौकड़ी मार के या उठ ही नहीं पाते, उनकी बॉडी स्टिफ हो जाती है, लेग सीधी कर सकते हैं, बेंड नहीं कर सकते, तो वहां तक पहुंचने क्यों है हमें।
क्या खान पान से भी इस पे प्रभाव पड़ता है कमर दर्द और घुटनों में दर्द में?
जी देखिए विभोर जी, एक चीज है जिसमें पिंच नर्व होती है। पिंच नर्व जिसको जो फिर शैटिका में कन्वर्ट हो जाती है, वो शुरू होती है कमर से। अगर आपका लिवर फैटी हो गया तो आपकी पिंच नर्व की जो वो है, क्या बोलेंगे, chances of getting a pinch nerve सौ परसेंट बढ़ जाती है। तो अगर चांसेस बिल्कुल नहीं थे, अब बहुत ज्यादा चांसेस हो गए। फैटी लिवर खान पान से खराब होता है। अगर आप चीनी, शराब, फ्रूट, बहुत ज़्यादा फ्रूट खाते हैं, बहुत ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट खाते हैं, तो लिवर फैटी हो जाता है। ऐसे ही अगर आप बार बार खाते हैं, गलत खाते हैं, आपका वेट बढ़ जाता है, उससे भी घुटनों पे या हमारे हिप जॉइंट पे बहुत प्रेशर पड़ता है। तो ऑफकोर्स खान पान जो कि लाइफस्टाइल का मेन चीज है, बहुत ज्यादा इफेक्ट करता है आपके पेन्स एंड एक्स में। पेन्स एंड एक्स मतलब इन्फ्लेमेशन। कई बार दर्द इन्फ्लेमेशन की वजह से होता है, जिसको हम सोजस या रैश बोल देते हैं। वो भी कहाँ से आता है? स्ट्रेस। स्ट्रेस की वजह से आया, बढ़ा हुआ वेट या टू मच ब्लड शुगर, ये भी दिक्कत हो सकती है।
रविंद्र सेन जी, आपने बहुत महत्वपूर्ण जानकारी दी हमारे को। आप हमारे साथ जुड़े, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Most welcome.
अगले एपिसोड में फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए नमस्कार।